नमस्कार, आप देख रहे हैं Newz World India, आपके साथ मैं हूं काजोल नारायण। शुरुआत करेंगे उत्तर प्रदेश की खबरों की। कानपुर देहात में संदिग्ध परिस्थितियों में 16 साल की छात्रा का शव फांसी पर मिलने से क्षेत्र में सनसनी फैल गई। कमरे में कुंडे पर शव को लटकता देख परिजनों का रो रो कर बुरा हाल है। मृतका की मां बीते 12 वर्षों से झगड़े के कारण मायके में रह रही थी। मृतका की मां और मामा ने हत्या का आरोप लगाया है। मौके पर पहुंची फोरेंसिक टीम ने जांच पड़ताल शुरू की है। पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेजा है। राजपूत थाना क्षेत्र के जैनपुर गांव का ये पूरा मामला बताया जा रहा है। अंबेडकर नगर के सड़क हादसे में मासूम की मौत से आक्रोशित ग्रामीणों ने मार्ग को जाम कर दिया और प्रदर्शन किया। घंटों ये मार्ग जो है जाम रहा है, जो कि नरियाओं बिहड़ गांव बताया जा रहा है। ग्रामीणों का आरोप है कि सूचना के बाद भी समय से पुलिस नहीं पहुंची। समय से पुलिस के ना पहुंचने से ट्रक चालक मौके से भागने में सफल रहा। कल शाम को जहांगीरागंज थाना क्षेत्र से ट्रक से कुचलकर एक मासूम की मौत हो गई थी। एसडीएम और सीओ ने मौके पर पहुंचकर लोगों को समझा बुझाकर जाम को खुलवाया। प्रतापगढ़ में पंचायत चुनाव के रुझान शुरू हो चुके हैं। नामांकन के बाद डरा धमकाकर नामांकन वापस लेने का खेल भी शुरू हो गया है। नामांकन दाखिल करने के बाद युवक के घर पहुंचकर पूर्व प्रधान राजेंद्र सिंह और उसके साथियों ने धमकी दी है। वीडियो भी सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। जब खुद ही नहीं रहोगे तो कौन लड़ेगा चुनाव, इस तरह की बातें वीडियो में देखी जा सकती हैं। कब्रिस्तान से लड़ोगे चुनाव, पुलिस क्या करेगी, मुकदमा ही लिखेगी, फिर मैनेज भी होगी। अपनी बिरादरी के पांच लोगों को लेकर आओ फिर लड़ो चुनाव। मानधाता थाना इलाके के शेखनपुर गांव का ही पूरा मामला। कानपुर देहात में कोटेदार द्वारा घटतौली पर ग्रामीणों ने हंगामा काटा। जनपद कानपुर देहात के अकबरपुर ब्लॉक के ग्राम गुहाटा का एक पूरा मामला। कोटेदार द्वारा 25 किलो राशन में 20 किलो राशन देने पर ग्रामीणों ने बवाल मचा दिया। जहां सरकार लोगों को निःशुल्क राशन देने की बात कर रही है, वहीं कोटेदार द्वारा प्रत्येक ग्रामीण को कम राशन दिया जा रहा है। कम राशन देने की शिकायत पर कोटेदार द्वारा अभद्र भाषा का इस्तेमाल करने का आरोप भी ग्रामीणों ने लगाया है। कम राशन मिलने पर ही ग्रामीणों को कम राशन दिया जा रहा है। कोटेदार द्वारा इस तरह की सफाई लगातार दी जा रही है। फिलहाल पुलिस इस पूरे मामले की जांच पड़ताल में जुटी है। पीलीभीत में नो ड्यूज के नाम पर जमकर अवैध वसूली हो रही है। तहसील कार्यालय के बाबू का अवैध वसूली का वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हुआ है। एसडीएम ने तहसीलदार को दिए जांच के आदेश। पीलीभीत जनपद की बीसलपुर तहसील का ये पूरा मामला बताया जा रहा है। कानपुर में बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष स्वतंत्र देव सिंह का आज दौरा रहा। जिला पंचायत चुनाव समिति और वार्ड प्रभारियों संग उन्होंने बैठक की है। जिला पंचायत चुनाव तैयारियों का भी उन्होंने जायजा लिया। किदवई नगर स्थित निजी होटल में आयोजित की गई थी बैठक, जिसमें स्वतंत्र देव सिंह मुख्य तौर पर मौजूद रहे। पीलीभीत में त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव के दृष्टिगत सार्वजनिक अवकाश घोषित किया जा रहा है। आगामी त्रिस्तरीय सामान्य निर्वाचन 26 अप्रैल को किया गया सार्वजनिक अवकाश घोषित। तीसरे चरण में जनपद में मतदान होना है। कोरोना संक्रमण के बढ़ते आंकड़ों के चलते भी अवकाश घोषित किया गया है। जिलाधिकारी पुलकित खरे ने यह आदेश जारी किया है। पीलीभीत जनपद का ये पूरा मामला।
बलिया में भी बढ़ते कोरोना संक्रमण को रोकने के लिए जिलाधिकारी अदिति सिंह ने नाइट कर्फ्यू लगाने का ऐलान किया है। रात 9 बजे से सुबह 6 बजे तक नाइट कर्फ्यू रहेगा। इमरजेंसी सेवाएं जारी रहेंगी। अंबेडकर नगर में हैरान कर देने वाली एक तस्वीर जिला अस्पताल से सामने आई है। यहां पर चौकीदार की तैनाती तो है, पर यहां सब कार्य राम भरोसे ही चलता है। ना स्ट्रेचर है, ना वार्ड बॉय है। डॉक्टरों को दिखाने के लिए तीमारदार मजबूर हैं अपने मरीजों को गोद में उठाकर ले जाने के लिए। आश्चर्य की बात यह है कि ये सब जिला अस्पताल प्रशासन द्वारा सीसीटीवी की निगरानी में हो रहा है, लेकिन उसके बावजूद भी अस्पताल प्रशासन कोई कार्रवाई, कोई एक्शन नहीं ले रहा। औरैया के एरवाकटरा थाना पुलिस को बड़ी सफलता हाथ लगी है, जहां वैगनार कार से परिवहन कर लाई जा रही 40 कट्टा देशी शराब बरामद हुई है। पुलिस ने प्रधान प्रत्याशी सहित चार लोगों को गिरफ्तार किया। वोटरों को बांटने के लिए देशी शराब लाई जा रही थी। और यूपी की खबरों में फिलहाल के लिए इतना ही। आप बने रहिए Newz World India के साथ।